नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आज का जो हमारा चैप्टर है वो है समकालीन दक्षिण एशिया, यानी कि एशिया में जो जो देश हैं उनके बारे में हमें पढ़ना है। सबसे पहले हम पढ़ेंगे पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान जो है उसमें आज़ादी के बाद क्या हुआ, कैसे वहाँ पे सरकारें रही, वहाँ पे लोकतंत्र क्यों नहीं बन पाया, ये सारी बातें हमें पढ़नी है। ठीक है, तो हमारा सबसे प्यारा भाई, उसके साथ हमें रिलेशन भी पढ़ने हैं कि भारत और पाकिस्तान के रिलेशन कैसे हैं। तो जब हम आज़ाद हुए उन्नीस सौ सैंतालीस में, आज़ाद होते ही हमने एक लड़ाई लड़ी जिसमें कि कश्मीर वाला मुद्दा अटक गया आज तक। तो सबसे पहला रिलेशन कितना अच्छा भाई है ना हमारा, पहले ही साल हमारी लड़ाई हुई। तो उन्नीस सौ सैंतालीस में लड़ाई शुरू हुई थी, अड़तालीस तक वो लड़ाई चली थी। ठीक है, नाइनटीन फोर्टी नाइन के जाकर जनवरी में उस लड़ाई को आ, मतलब सुलझाया गया था। तो सबसे पहला पॉइंट हम बनाएंगे भारत पाकिस्तान रिलेशंस में उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस वाली लड़ाई। ठीक है, दूसरी बात, दूसरा हमें सबको पता है जब हम आज़ाद हुए थे तो हमारे देश का बंटवारा भी हुआ था, भारत और पाकिस्तान दो अलग-अलग देश बने थे। तो दूसरी चीज़ है बंटवारा। ठीक, दूसरा रिलेशन क्या है हमारा, बेकारी बेकार अच्छा नहीं है कुछ, पता है आप सबको पाकिस्तान के साथ। पहला रिलेशन लड़ाई, दूसरा रिलेशन बंटवारा, तीसरा रिलेशन क्या है, फिर लड़ाई। तो ऐसे ही चलेगा ये। ठीक है, तो सबसे पहले उन्नीस सौ सैंतालीस अड़तालीस की लड़ाई, दूसरा बंटवारा। बंटवारों में क्या था, शरणार्थी आए थे, लाखों लोगों को इधर से उधर होना पड़ा था, तो शरणार्थियों की समस्या तीसरी समस्या हमारे साथ ये रहती है पाकिस्तान वाली। उसके बाद फिर भाई साहब हमने लड़ाई कर दी हमसे उन्नीस सौ पैंसठ में, छंब वाले एरिया से अटैक कर दिया भारत पे। ठीक है, लाल बहादुर शास्त्री जी भारत में थे उस टाइम, ऐसा उड़ाया था पाकिस्तान वालों को हमने, अंदर लाहौर तक घुस गई थी हमारी सेना। तो पैंसठ की लड़ाई, फिर कुछ कीड़ा उठा इसको, फिर उन्नीस सौ इकहत्तर में लड़ाई हुई हमारी। तो लड़ाई ही लड़ाई। तो भारत पाकिस्तान संबंध में क्या क्या अब तक पढ़ा, सैंतालीस अड़तालीस की लड़ाई, विभाजन, शरणार्थियों की समस्या, उन्नीस सौ पैंसठ की लड़ाई, उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई। उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में नया बांग्लादेश देश बना था, वो भी पहले पाकिस्तान हुआ करता था, पर भारत के सपोर्ट से भारत ने जब ये लड़ाई जीती तो वो नया देश बना बांग्लादेश। इस चैप्टर में हम समझेंगे अच्छे से कि बांग्लादेश कैसे बना, क्योंकि चैप्टर का नाम है ना एशिया, दक्षिण एशिया। तो दक्षिण एशिया में हम और हमारे पड़ोसी देश ही तो हैं, तो हम पड़ोसी देशों को आपस में पढ़ेंगे, आपस में अपने रिलेशन पढ़ेंगे सभी देशों के साथ, भारत पाकिस्तान के रिलेशन, भारत बांग्लादेश के रिलेशन, भारत श्रीलंका, ये सारी चीज़ें हम इसमें पढ़ेंगे। जो भी दक्षिण एशिया के देश हैं हम सात आठ, इन सब के बारे में हम पढ़ेंगे यहाँ पे। तो पहला हम पढ़ रहे हैं पाकिस्तान के साथ। ठीक है, तो पाकिस्तान जो है अब तक हमने क्या क्या पढ़ा, पैंसठ में लड़ाई, इकहत्तर की लड़ाई तक पहुँच चुके हैं हम।
अब इकहत्तर के बाद क्या हुआ, सियाचिन को लेकर लड़ाई हुई हमारी, सियाचिन ग्लेशियर पर भी लड़ाई हुई हमारी पाकिस्तान से, वहाँ पर भी दिक्कत थी, भारत का हिस्सा पाकिस्तान का हिस्सा किसका है, ठीक है। तो सियाचिन ग्लेशियर को हमारी आर्मी ने अपने कंट्रोल में ले लिया था। उसके बाद हमारा कारगिल में भी एक वॉर हुआ था 1999 में। फिर वही हर बार कौन करता है, वही करता है, ठीक है। तो कारगिल में भी आ, पाकिस्तान ने इंटरफेयर किया, पर इंडियन आर्मी ने तुरंत ही लड़ जो है अपने सभी एरिया को उन्होंने अब वापस से ले लिया पाकिस्तान से, ठीक। तो कारगिल की लड़ाई। उसके अलावा आतंकवाद को लेकर लड़ाई रहती है हमेशा। पता आप सभी को कि पाकिस्तान जो है बहुत सारे आतंकवादी संगठन का पालन पोषण करता है और भारत में भी बहुत सारे हमले हुए हैं। जो सारे हमले हुए हैं उनका जो जिम्मेदार ठहराया गया है वो हैं वही आतंकी संगठन जो कि पाकिस्तान में है, ठीक। और पाकिस्तान सरकार कोई कार्रवाई नहीं करती उनके खिलाफ। जैसे कि आप सभी को पता है कसाब वाला जो केस हुआ था, छब्बीस ग्यारह का जो हमला था भारत पे, ताज होटल पे जो हमला हुआ था मुंबई में, वो कितना भयानक हमला था। 2001 में संसद पर भी अटैक हुआ था। ऐसे ही बहुत सारे और भी आत्मघाती हमले होते हैं। अभी पुलवामा में भी हमला हुआ था, उरी में अटैक हुआ था, पठानकोट में हुआ था। तो ऐसे कितने सारे हमले, जम्मू कश्मीर में तो आए दिन की बात है, ऐसे मतलब हालात ख़राब रहते ही हैं। तो पाकिस्तान जो है उसके संबंध हमारे साथ ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। हमेशा हमने लड़ाई ही देखी एक दूसरे के साथ, कोई आपसे विश्वास नहीं है, कोई आपसे दोस्ती नहीं है, आपसी मित्रता, प्रेम, इन सभी चीज़ों की कमी है। हम आज तक आज़ादी के इतिहास में चार बार युद्ध लड़ चुके हैं प्रॉपर, और जो रोज़ की गोलाबारी है, कभी एलओसी तोड़ दी, कभी वो कर दिया, कभी ये कर दिया, ये सारी चीज़ें तो चलती ही रहती हैं। तो पाकिस्तान के साथ ये थे हमारे संबंध। अब एक और विवाद है हमारा पाकिस्तान के साथ, वो था नदियों के पानी को लेकर, ठीक है। ऐसे पांच नदी बहती है हमारी जम्मू कश्मीर से, सिंधु, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलुज। कौन कौन सी नदियां हैं? सिंधु, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास, सतलुज। तो यही था भाई, मैटर को सुलझाए कैसे, वो कश्मीर से होती हुई जाती हैं, फिर पाकिस्तान में जाती हैं, ठीक, और फिर अरब की खाड़ी में समुद्र में गिरती हैं। तो पानी तो दो देशों को दे रही है वो, और कुछ तो चाइना से भी आती हैं। तो ये नदी लगभग तीन तीन देशों से लगती है, चाइना से आ रही है, भारत और फिर पाकिस्तान। तो अब एग्रीमेंट हुए हैं इन देशों के बीच में कि कौन पानी कितना यूज़ करेगा। तो बहुत साल तक तो यही विवाद रहा कि कौन कितना करेगा कितना नहीं करेगा। फिर 1960 में एक समझौता हुआ था पाकिस्तान के साथ, सिंधु नदी जल समझौता। तो जो ऊपर की नदियां हैं मेनली इनका पानी हम पाकिस्तान को ज़्यादा देते हैं, क्योंकि उसको ज़्यादा चाहिए है इस चीज़ का पानी, क्योंकि उसके जो मेन मेन शहर हैं वो सिंधु नदी के किनारे बसे हुए हैं। आपने हिस्ट्री में भी पढ़ा होगा सिंधु घाटी सभ्यता, तो वो सारी पाकिस्तान में ही तो है, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, जो आज भी वो सिटीज़ हैं, तो वो सारा एरिया उन्हीं नदियों के पानी से चलता है। तो हमने एग्रीमेंट कर रखा है, ऊपर की तीन नदियों का अधिकतर पानी पाकिस्तान के पास जाता है, कुछ परसेंट हमारे पास रहता है, और नीचे वाली तीन नदियों का पानी ज़्यादा हमारे पास रहता है, थोड़ा बहुत पाकिस्तान के पास जाता है। तो ऐसे एग्रीमेंट किया हमने, वरना नदियों के पानी को लेकर भी विवाद हमेशा बने रहे हैं। ठीक है, सिंधु नदी को लेकर तो अब शांति है, पर फिर भी कभी कभार इन बाकी नदियों को लेकर कुछ न कुछ विवाद हमेशा हो ही जाते हैं पाकिस्तान के साथ। ठीक है, तो ये थे सारे विवाद जो हमारे पाकिस्तान के साथ चल रहे हैं। ठीक, तो ये थे भारत और पाकिस्तान के संबंध। ठीक, अब हम पढ़ेंगे कि पाकिस्तान में लोकतंत्र स्थापित क्यों नहीं हो पाया। साथ में तो हम आज़ाद हुए थे, साथ में तो बंटवारा हुआ था, तो पर ऐसा क्या हुआ कि हम आज तक लोकतांत्रिक तरीके से सरकार चला रहे हैं और पाकिस्तान का बुरा हाल हुआ है। ठीक, ना तो वो किसी Science के क्षेत्र में आगे निकला, किसी भी चीज़ में आगे नहीं निकला। ऐसी क्या क्या प्रॉब्लम हुई वहाँ पे, ये हमें इस चैप्टर में पढ़ना है। ठीक, तो सबसे पहले हम जानते हैं पाकिस्तान में लोकतंत्र स्थापित ना होने के कारण। ठीक, लोकतंत्र का मतलब क्या है? जनता की सरकार बनना, यानी लोग अपने नेता खुद चुनते हैं। तो अब हम यही जानते हैं कि पाकिस्तान में लोकतंत्र क्यों नहीं बन पाया। बिल्कुल आप इसको शॉर्ट तरीके से याद रखो, पांच बार ए लिख लो, मैंने आपके लिए इजी कर दिया है। कितनी बार ए लिख लो? पांच बार। इन चीज़ों पर पाकिस्तान ज़्यादा डिपेंड रहता है, इसीलिए वहाँ पे लोकतंत्र की कमी है। देखो, सबसे पहला ए, आतंकवाद। आतंकवाद पता है आप सभी को पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है। आतंकवाद की वजह से वहाँ पे तरक्की नहीं हो पाती। ठीक, आतंकवाद हो गया। दूसरा है अल्लाह। अल्लाह पे भरोसा करना कोई बुरी बात नहीं है, पर वहाँ के लोग जो उनकी सोच बड़ी ही छोटी सोच है, सिर्फ वो अल्लाह वगैरह की बात करते हैं, मतलब तरक्की की बात बिल्कुल भी नहीं करते, Science टेक्नोलॉजी में कम बिलीव करते हैं, पुराने रीति रिवाजों की बात करते हैं, रूढ़िवादी परंपराओं को फॉलो करते हैं, तो अल्लाह पर ही भरोसा रखते हैं। इसीलिए क्या होता है वहाँ पे जो धर्मगुरु हैं, यानी कि जो धर्म से जुड़े हुए लोग हैं, उन्हीं का प्रभाव रहता है। पढ़े लिखे लोगों को कोई नहीं पूछता वहाँ पे, धर्मगुरु वगैरह ये ज़्यादा फेमस रहते हैं वहाँ पे, आप देख सकते हो। जिन्हें हम यहाँ से आतंकवादी घोषित करते हैं वो वहाँ के धर्मगुरु यहाँ जैसे फालतू, तो जैसे मसूद अजहर वहाँ पे खूब फेमस है ऐसे ही। ठीक, तो जो ए पहला ए था वो क्या था? आतंकवाद। दूसरा ए जो है वो क्या है? अल्लाह। ठीक, अल्लाह का मतलब ये नहीं कि अल्लाह को याद करना बुरी बात है, अल्लाह को याद करना तो अच्छी बात है, पर वो पुराने रीति रिवाज, उनकी सोच, वो सिर्फ अल्लाह पे टिकी हुई है, वो नई Science टेक्नोलॉजी इन चीज़ों में आगे नहीं बढ़ रहे हैं। तीसरा है अमेरिका। हमें पता है शुरू से ही पाकिस्तान के ऊपर अमेरिका ने कंट्रोल करना चाहा, ठीक, और अमेरिका भी चाहता था कि जो पाकिस्तान है वहाँ पे डेमोक्रेसी ना बने। हमेशा ही चाहते हैं ये देश, हमारे देश में भी खूब कोशिश करी है सबने, कोई भी देश हो दूसरे को आगे निकलने नहीं देना चाहता, क्योंकि यही राजनीति है वर्ल्ड लेवल पे। ठीक है, कोई किसी का भला देख के कोई खुश नहीं है। आज जो दोस्त है वो कल दुश्मन हो जाएगा, कभी कुछ कभी कुछ। ठीक, कभी हमारा दुश्मन हुआ करता था अमेरिका, आज हमारा दोस्त बन रहा है, ठीक है। जिससे जिसका जितना मतलब निकलता है वो उस हिसाब से दोस्ती कर लेता है, ठीक। तो अब तक अल्लाह पढ़ लिया हमने, आतंकवाद पढ़ लिया और अमेरिका, तीन ए हो चुके हैं हमारे, ठीक। अब चौथा ए है हमारा आर्मी। जो वहाँ की जनता, अब आतंकवाद होगा तो आर्मी पे ज़्यादा भरोसा करेगी या लोकतांत्रिक सरकार पर भरोसा करेगी? प्रधानमंत्री बचाएगा, आर्मी बचाएगी, है ना। जब माहौल ख़राब होता है तो इलेक्शन इलेक्शन तो बात दूर की बात है, कुछ नहीं होता, ठीक है। तो आतंकवाद की वजह से और सिचुएशन ख़राब होने की वजह से वहाँ के लोग आर्मी पे ज़्यादा भरोसा करते हैं, क्योंकि वहाँ पे कोई नेता है भी नहीं ऐसा, ठीक। अगला पॉइंट ए, अयोग्य नेता। पांचवा ए है आपका ए, अयोग्य नेता है वहाँ पे, ठीक है। शुरू में तो मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली खान जैसे नेता थे, पर आज़ादी के कुछ ही चार पाँच साल के अंदर ही इनकी डेथ हो गई थी मोहम्मद अली जिन्ना की, और लियाकत अली खान भी कुछ ज़्यादा लंबे समय तक नहीं टिक पाए। उनके बाद देश संभालना यहाँ के नेताओं के बस की नहीं रहा था और वहाँ पे बार बार सेना जो है वो रूल अपना स्थापित कर देती थी। तो ये है दिक्कत पाकिस्तान में, क्यों स्थापित नहीं हो पाया, ठीक है, ये याद रखोगे सारी बात। और एक ए और है, वो है अंतर्राष्ट्रीय दबाव ना होना। मैंने आपको बताया शुरू से ही अमेरिका इसको हवा देता था, तो भिड़ले भिड़ले हमें उससे भिड़ले, भारत से भिड़ले, कभी उससे भिड़ले, कोई दिक्कत नहीं है, हम दे देंगे हथियार, टेंशन मत ले, ये कर वो कर। जितने भी हमारे युद्ध हुए हैं, पैंसठ वाला, इकहत्तर वाला, पाकिस्तान को हमेशा ही अमेरिका ने सपोर्ट किया है, अपने वेपन्स दिए हैं। अभी अभी अभिनंदन वाली जो कहानी हुई थी, पता है आपको, जो उनका विमान था वो अमेरिकन विमान ही था, बहुत मॉडर्न विमान था वो, और हमारा तो मिग ट्वेंटी वन था, वो ओल्ड विमान था। तो हमारे अधिकतर वेपन्स रशिया की ओर से आए हुए हैं और पाकिस्तान के अधिकतर वेपन्स अमेरिका की ओर से आए हुए हैं। तो अंतर्राष्ट्रीय दबाव नहीं पड़ने दिया कभी भी अमेरिका ने, किस पर, पाकिस्तान पर। परमाणु बम भी जब उसने बनाया तब भी कोई वो नहीं है भाई, ठीक है तो कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। पर जब भारत ने परमाणु बम बनाया था तो अमेरिका ने खूब टांग अड़ाई थी बीच में, खूब कोशिश करी थी, बड़ी मुश्किल से हमने छिप छिप कर परमाणु परीक्षण किया था, ठीक। तो ये सारे कारण हैं जिनकी वजह से पाकिस्तान में लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पा रहा है, ठीक है। तो अब हम सारे नेता पढ़ेंगे पाकिस्तान के कि आज़ादी से लेकर और अब तक वहाँ पे सरकारें कैसी रहीं। अब देखते हैं पाकिस्तान की राजनीति बिल्कुल शुरू से। उन्नीस सौ सैंतालीस में ही पाकिस्तान आज़ाद हुआ। हम 15 अगस्त को आज़ाद हुए थे, वो 14 अगस्त को आज़ाद हुआ था, क्योंकि रात थी उस दिन, तो वो 12 बजे से पहले होगा तो वो 14 अगस्त को आज़ाद हुआ, और हम जो है रात के बाद हुए तो हम 15 अगस्त को आज़ाद हुए। तो भारत और पाकिस्तान दोनों ही एक समय पे आज़ाद हुए। भारत की कमान संभाली पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, वहाँ पे कमान संभाली मोहम्मद अली जिन्ना ने। तो मोहम्मद अली जिन्ना और लियाकत अली खान उस तरफ थे, भारत में थे जवाहरलाल नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल। इन्होंने तो बहुत अच्छे तरीके से अपना नेतृत्व दिखाया, बहुत अच्छे से सरकार चलाई, पर वहाँ पे कुछ समय तक तो ठीक चला, पर उसके बाद थोड़े ही समय में वहाँ पे सिस्टम बिल्कुल ख़राब होने लगा। मैंने आपको बताया कि जो मोहम्मद अली जिन्ना है उनकी कुछ ही समय बाद मृत्यु हो गई। उसके बाद जो लियाकत अली खान है वो भी नहीं टिक पाए सत्ता में।
उसके बाद क्या हुआ, सेना का रूल आया। सेना ने तुरंत देश पर कब्जा कर लिया और लोकतांत्रिक सरकार को ख़त्म कर दिया। और ऐसा करने वाले पहले जनरल जो थे उनका नाम है, ठीक है, इस टॉपिक को यहाँ पे अच्छे से समझ लो, अगर एनसीईआरटी उठा ली तो समझ में नहीं आएगा क्योंकि बहुत अजीब से तरीके से दे रखा उन्होंने। आप यहाँ पे स्टोरी की तरह समझो, बिल्कुल इंजॉय करके इसको पढ़ो। जनरल है पहला आदमी, डेट आप लिख लेना उन्नीस सौ अट्ठावन। क्या डेट है? उन्नीस सौ अट्ठावन। अब सैनिक शासन लागू होगा तो लोग इसका विरोध करेंगे, तो कुछ ही टाइम बाद इनका विरोध होने लगा और फिर आए एक और दूसरे नेता, वो भी सैनिक तानाशाही आया, उसका नाम था जनरल याहिया खान। क्या नाम है? जनरल याहिया खान। 1969 में जनरल याहिया खान ने अपना तख्ता पलट किया, ठीक है। तो पहले आया जनरल अयूब खान, उसके बाद आया जनरल याहिया खान। कोई भी लोकतंत्र के तरीके से नहीं आया, दोनों ने क्या करा है, देश पर कब्जा किया है एक तरीके से, सेना ने कंट्रोल कर लिया देश पे। और ऐसा कब होता है? जब सरकार बेकार हो ना, तब ये काम होते हैं। सरकार अच्छी हो तो एक मिनट में कंट्रोल कर लेती है हर चीज़ को। जैसे कि इंदिरा गांधी के टाइम पे हमने देखा, नेहरू के टाइम पे हमने देखा, जो सिचुएशन है वो हमारी कांग्रेस ने हमेशा उसको अच्छे तरीके से सुलझाया है, ठीक। तो कभी भी देश में ऐसा टाइम आया ही नहीं कि भारत में सैनिक शासन लागू हो। तो पर पाकिस्तान में ये चीज़ शुरू से ही चल रही है। मोहम्मद अली जिन्ना के जाते ही क्या हुआ, जाते ही क्या हुआ, अयूब खान ने कब्जा किया और फिर याहिया खान ने कब्जा किया 1969 में। पर याहिया खान का भी विरोध हुआ और याहिया खान ने वादा किया था कि मैं इलेक्शंस करवाऊंगा। तो अगले ही साल उन्होंने इलेक्शन करवाए और 1970 में पाकिस्तान में इलेक्शन हुए। इलेक्शन में जो है जुल्फ़ी अली कार भुट्टो की जीत हुई। तो अब आई है यहाँ पे लोकतांत्रिक सरकार। अब 1971 से लेकर 1977 तक जुल्फ़ी अली कार भुट्टो ने पाकिस्तान पे शासन किया। वो वहाँ के प्रधानमंत्री बने, वो वहाँ पे वज़ीर आज़म बोलते हैं, तो वो वहाँ के वज़ीर आज़म बने 1977 तक। अब 1977 में फिर वही, फिर से सैनिक शासन आएगा। जनरल जिया उल हक, क्या नाम है? जिया उल हक। जनरल जिया उल हक ने फिर से कब्जा कर लिया देश पे और जो है सरकार वरकार को इधर करा बिल्कुल और अपना शासन स्थापित किया। तो 1977 में फिर से वो सैनिक शासन। अब 1980 में वहाँ की जनता ने इसका विरोध किया और जिया उल हक के शासन के खिलाफ आवाज़ उठाई और 1980 के दशक में फिर से चुनाव हुए। 1988 में इलेक्शन हुए और 88 वाले इलेक्शन में उन्हीं जुल्फ़ी अली कार भुट्टो की जो बेटी थी वो थी बेनज़ीर भुट्टो। बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान की प्रधानमंत्री बनी और फिर से लोकतंत्र आया। तो आप देख रहे हो कि लोकतंत्र आ रहा है, फिर सैनिक शासन, फिर लोकतंत्र, फिर सैनिक शासन, यानी कि कोई भी पार्टी, कोई भी रूल कुछ लंबे टाइम के लिए टिक ही नहीं पा रहा है। देश में अव्यवस्था फैली हुई है, बुरा हाल हो रखा है देश का, तो ऐसे में कहाँ से तरक्की करेगा। तो इसीलिए पाकिस्तान आज इतना गरीब है, पिछड़ा हुआ है, क्योंकि वहाँ पे कभी अच्छी सरकार ही नहीं रही। एक देश को चलाने में सबसे बड़ा जो रोल होता है वो सरकार का ही होता है। तो अब हम पहुंच चुके हैं 1980 तक। 80 के बाद 88 में इलेक्शन हुए, बेनजीर भुट्टो जो हैं वो प्रधानमंत्री बनी। उन्होंने भी एक अच्छे लंबे समय तक राज किया या शासन संभाला। उसके बाद पर फिर से सैनिक शासन 1999 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने, किसने? परवेज़ मुशर्रफ ने फिर से सैनिक शासन लागू किया। फिर थोड़े दिन बाद खुद ही इलेक्शन कराए, खुद ही राष्ट्रपति बन गया। ऐसे करते थे वहाँ के सारे सैनिक। तो फिर से सैनिक शासन लागू हुआ, फिर से एक बार लोकतंत्र का गला घोट दिया गया। ठीक है, तो ये थी पाकिस्तान की स्टोरी कि बार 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 क्या हो रहा है वहाँ पे, लोकतंत्र आ रहा है, फिर सैनिक शासन आ रहा है, फिर लोकतंत्र, यानी लोकतंत्र जो है वो बिल्कुल भी जम नहीं पा रहा है देश में। लोकतंत्र का तो बुरा हाल हो रखा है देश में, धज्जियाँ उड़ चुकी हैं पाकिस्तान में लोकतंत्र की। और 2008 से आपने देखा कि पाकिस्तान में जो है अब कुछ लेवल पे कहा जा सकता है कि लोकतांत्रिक सरकारें चल रही हैं, पर वो भी सिर्फ नाम मात्र की चल रही हैं, दिखाने के प्रधानमंत्री हैं। आज भी इतना ज़्यादा अच्छा लोकतंत्र वहाँ पे नहीं है, पर फिर भी हम कह सकते हैं 2008 से पहले तो बिल्कुल बुरा हाल था, पर 8 के बाद तो अब तक जितनी भी सरकारें आई हैं अब तक 2022 तक वो सारी की सारी सरकारें जो है वो लोकतंत्र के द्वारा ही बनाई गई हैं। लोगों ने अपने नेता को खुद चुना है। और प्रेजेंट में जो वहाँ के प्रधानमंत्री हैं वो हैं इमरान खान। ठीक है, मैं अभी बात कर रहा हूँ 2022 की। आगे अगर बच्चे इस वीडियो को देखें तो प्रधानमंत्री चेंज हो सकते हैं। ठीक है, तो 2008 तक जो है लोकतंत्र स्थापित नहीं हो पाया था, बिल्कुल बुरा हाल था पाकिस्तान का। अब भी बुरा ही हाल है, पर फिर भी ये है कि हम कह सकते हैं कि अब लोग चुना हुआ अपना उनका प्रधानमंत्री चल रहा है 2008 से। ठीक है, नवाज शरीफ भी थे इनसे पहले, तो ऐसे ही कई सारे चुने हुए प्रधानमंत्री आए हैं 2008 के बाद। ये थी पूरी स्टोरी पाकिस्तान की, हमारे कैसे रिलेशन है पाकिस्तान से, पाकिस्तान में लोकतंत्र क्यों नहीं बन पा रहा है, ठीक है, और पाकिस्तान में शासन कैसे कैसे चला, किस किस नेता ने रूल किया। क्लियर सारी बातें, पाकिस्तान टॉपिक हमारा ख़त्म होता है। तो पाकिस्तान के बाद अब बारी आती है बांग्लादेश की। ये भी कुछ अलग नहीं है, ये भी पाकिस्तान ही है। 1971 तक ये पाकिस्तान ही हुआ करता था। अभी स्टोरी को ध्यान से समझो आप अच्छे से बिल्कुल। जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो उसने दो पाकिस्तान बना लिए, है तो पागल ही शुरू से ही। एक बनाया इधर पश्चिम पाकिस्तान जो आज पाकिस्तान है, दूसरा बनाया 1800 किलोमीटर दूर, वो क्या है, पूर्वी पाकिस्तान। अब क्या अच्छे शासन कर पाएगा वहाँ पे? दूसरी एक और ख़ास बात, यहाँ के जो लोग हैं वो हैं पठान, वो हैं उर्दू वाली संस्कृति के। देखा हो आपने, गोरे गोरे हैं, गहरे गहरी आंखें हैं उनकी, तो वो सारे पठानी लोग हैं, अफगान टाइप लोग लगते हैं वो सारे के सारे। तो इस वाले पाकिस्तान में ऐसे लोग हैं। और पूर्वी पाकिस्तान जो है उसमें जो है वो ऐसे पठान लोग नहीं हैं, वो बंगाली लोग हैं सारे के सारे। उनका धर्म एक है, बेशक वो मुस्लिम है, पर उनका कल्चर और इन वाले पश्चिम पाकिस्तान का कल्चर जो है वो डिफरेंट है। पूर्वी पाकिस्तान के लोग बांग्ला कल्चर को फॉलो करते हैं और ये वाले उर्दू वाले कल्चर को फॉलो करते हैं। तो पश्चिमी पाकिस्तान अपने आप को बहुत हाई फाई समझता था, इसने पूर्वी पाकिस्तान पर बहुत जुल्म किए हैं, बहुत अत्याचार शुरू किए। जैसे ही हम आज़ाद हुए उन्नीस सौ सैंतालीस में, उसके बाद से पश्चिमी पाकिस्तान ने पूर्वी पाकिस्तान पे बहुत सारे अत्याचार करने शुरू कर दिए। तो जो उसने अलग से पाकिस्तान बनाया था उनको वो नीचा मानता था अपने से, इसीलिए हमेशा कोई डेवलपमेंट नहीं वहाँ पे, कुछ नहीं। तो वहाँ के लोगों के मन में एक भावना थी कि हमें ये पाकिस्तान से अलग ही होना है, हमें यहाँ की सरकार पसंद ही नहीं है। तो हमेशा पूर्वी पाकिस्तान में यानी कि आज के बांग्लादेश में ये मांगें उठती थी कि हमें क्या करना चाहिए, हमें इस पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बोलना चाहिए, वहाँ की सरकार के ख़िलाफ़ बोलना चाहिए। और ऐसा ही हुआ भी। जो अभी हमने पढ़ा था पाकिस्तान में कि जो जुल्फ़ी अली कार भुट्टो की सरकार बनी थी जिस टाइम पे, उस टाइम पे यहाँ पे भी इलेक्शन में जीते थे, उनका नाम है मुजीबुर रहमान। मुजीबुर रहमान पूर्वी पाकिस्तान के एक बहुत अच्छे नेता थे। तो मुजीबुर रहमान जो है वो इलेक्शंस में जीते भी थे। तो यहाँ के लोग चाहते थे कि मुजीबुर रहमान यहाँ पे नेता बने, उन्नीस सौ सत्तर की बात है। तो मुजीबुर रहमान पूर्वी पाकिस्तान के एक नेता थे, वहाँ वो इलेक्शंस में जीते भी थे और यहाँ सभी लोग उन्हें पसंद करते थे और वो ये चाहते थे कि इस एरिया में जो नेता बनकर आए वो कौन आए, शेख मुजीबुर रहमान। नाम याद कर लो, क्या नाम है, शेख मुजीबुर रहमान। पर वहाँ पे पश्चिमी पाकिस्तान में जुल्फ़ी अली कार भुट्टो और उनका सैनिक तानाशाह है, वो दोनों मिलकर क्या चाहते थे कि वहाँ पे वो सरकार ना आए, मुजीबुर रहमान की सरकार ना आए। इसीलिए उन्होंने क्या करना शुरू करा, उनके निर्वाचन पर रोक लगा दी, उनको रोकने के बहुत प्रयास किए मुजीबुर रहमान को। पर मुजीबुर रहमान ने फिर लोगों को इकट्ठा करना शुरू किया, लोगों को भाषण दिए, लोगों को अपने साथ जोड़ा और ये बातें कही कि हमें उस पाकिस्तान से, उस सरकार से बहुत दिक्कतें हैं, हमें नहीं चाहिए ऐसी सरकार, सरकार बदलो, ठीक है, या तो हमें यहाँ पे मौका दो। पर इन बातों को मानने की बजाय उस सरकार ने क्या किया, अपने ही देश के लोगों पर क्या करवा रहे हैं, वो सेना भेज रहे हैं, मरवाया वहाँ पे लोगों को, हजारों लोगों की हत्याएं करी पाकिस्तान ने, पश्चिमी पाकिस्तान ने पूर्वी पाकिस्तान में। तो उन वो अपने ही देश के लोगों को मार रहे हैं, है ना, पागल अलग किस्म के। होता है कभी ऐसे, भारत वाले मार, राजस्थान वाले इंडियन आर्मी भेज दी राजस्थान से गुजरात में मार रहे हैं, सुना है कभी भारत में ऐसा? इतना प्यार प्रेम है भारत में। पर पाकिस्तान वालों ने क्या किया, पश्चिमी पाकिस्तान ने अटैक किया पूर्वी पाकिस्तान पे, ठीक है। मुजीबुर रहमान नेता ना बने इसीलिए लोग जो उसके अत्याचारों के खिलाफ आंदोलन कर रहे थे, उसलिए इंडियन जो गवर्नमेंट है, इंदिरा गांधी है वहाँ पे, तो भाई वो तो अब छोड़ेगी नहीं पाकिस्तान। मौके के इंतजार में बैठी थी इंदिरा गांधी कि कब कोई हरकत करे पाकिस्तान और मैं फुल सपोर्ट दूं बांग्लादेश को, यानी कि पूर्वी पाकिस्तान को। अब जो मुजीबुर रहमान को नेता नहीं बनने दिया, फिर बहुत आंदोलन चले, आंदोलनों को दबाया, वहाँ पे वहाँ पाकिस्तानी सेना ने बुरा हाल मचा दिया। तो इकहत्तर तक आते आते इतना बुरा हाल हो गया था कि युद्ध छिड़ गया पूर्वी पाकिस्तान में और पश्चिमी पाकिस्तान में।
ठीक है, दोनों देशों में आपस में लड़ाइयाँ हो रही हैं, दोनों देश का एक ही देश में आपस में लड़ाई हो रही है, इधर से पश्चिमी पाकिस्तान, इधर से पूर्वी पाकिस्तान। अब पूर्वी पाकिस्तान वालों के पास इतने ज़्यादा हथियार वगैरह नहीं थे, तो उन्होंने वहाँ के छात्रों ने ही, स्टूडेंट्स ने, जवान जवान बच्चों ने मिलकर अपनी एक सेना बनाई जिसका नाम था मुक्ति वाहिनी। यानी कि हमें मुक्ति चाहिए इससे, ये पागल पश्चिमी पाकिस्तान से हमें क्या चाहिए, मुक्ति चाहिए। और मुक्ति वाहिनी जो है वो सेना जो है उसको इंडियन आर्मी ने ट्रेन किया। इंडियन आर्मी के जो उस टाइम पे हेड थे वो थे सैम मानेकशॉ, अलग ही किस्म के आदमी थे, मूछों का रोब उनका आज तक पूरे वर्ल्ड में फेमस है। सैम मानेकशॉ जो हैं उन्होंने उस टाइम पे जो भारत है उसकी कमान संभाली थी। इंदिरा गांधी ने उनको ऑर्डर दिया था कि हमें बांग्लादेश की मदद करनी है, तुम फ़ौरन युद्ध कर दो। तो उन्होंने इंदिरा गांधी को समझाया था कि अभी हम युद्ध नहीं करेंगे, क्योंकि अभी अगर हमने युद्ध किया तो हो सकता है हम हार भी जाएं। तो 1971 में जब इंदिरा गांधी ने डायरेक्ट कहा था तो उन्होंने कहा था कि अभी हम दो तीन महीने रुकेंगे। बहुत ही प्लानिंग के साथ, स्ट्रेटजी के साथ युद्ध लड़ा गया था ये। और उन्होंने कहा था सैम मानेकशॉ ने कि अभी हम क्या करेंगे, मुक्ति वाहिनी को ट्रेन करते हैं, अभी मुक्ति वाहिनी को ट्रेनिंग देंगे। तो क्यों क्यों कहा उन्होंने ऐसी बात, क्योंकि उन्होंने कहा था कि अभी अगर हम युद्ध में जाएंगे तो क्या होगा, सावन का मौसम है और बारिश बहुत हाई लेवल पे हो जाएगी एक दो महीने के अंदर ही, और इससे क्या होगा, युद्ध में दिक्कत होगी। बड़े बड़े इतिहास का भी उठा के देख लो, जो भी बड़े से बड़ा योद्धा वो हमेशा कहाँ जाके फंसा है, बाढ़ में फंसा है, नदियों में फंसा है जाके। क्योंकि लड़ाई के टाइम पे ये सारी जब बाढ़ आती है, मानसून होता है, तो बहुत हाई लेवल से नदियाँ चलती हैं। तो यही किया सैम मानेकशॉ ने बड़ी प्लानिंग के साथ। पहले तो मुक्ति वाहिनी को ट्रेनिंग दी जब तक सावन चला, उसके बाद इंडियन आर्मी ने इंटरफेयर किया था। अब इंदिरा गांधी जो थी वो इंतजार में थी, पहले इंडियन आर्मी नहीं गई थी, वो इंतजार में थी कब पाकिस्तान हरकत करे। इंडियन आर्मी ने तो सिर्फ ट्रेनिंग देना शुरू किया मुक्ति वाहिनी को। अब अभी तक लड़ाई चल रही है सिर्फ पूर्वी पाकिस्तान में और पश्चिमी पाकिस्तान में। तो 1971 का ये टाइम है, लड़ाई चल रही है, हरकत कर दी पाकिस्तान वालों ने एक छोटी सी। इंदिरा गांधी तो इंतजार में बैठी थी, उन्होंने थोड़ा सा हमारे ऊपर दो चार अटैक किए, एक दो बम वगैरह गिराए थे इधर उधर, तो इंदिरा गांधी को तो मौका मिल गया। तभी इंदिरा गांधी ने इंडियन आर्मी को ऑर्डर दिए थे और इंडियन आर्मी उतरी फिर पूर्वी पाकिस्तान में, यानी कि बांग्लादेश में, ठीक है। तो इंडियन आर्मी ने उतरते ही जो वहाँ पे बवाल उठाया, बेचारे रो रहे थे फिर तो, ठीक है। तो रोने लगे बिल्कुल, कौन, जो वहाँ पे सेना थी। इतना मतलब तगड़े तरीके से इंडियन आर्मी ने वहाँ पे अपना रूल्स इस्टेब्लिश किया, मुक्ति वाहिनी को सपोर्ट किया कि कुछ ही दिनों के अंदर वहाँ की जो आर्मी थी, पाकिस्तान, पश्चिमी पाकिस्तान की जो आर्मी थी, उनको चुन चुन के ढूंढ ढूंढ के उड़ाया था, ठीक है। तो उनके अंदर इतना माहौल था, उनके अंदर इतना डर था, वो मतलब लड़ भी नहीं पाए बाद में। तो वहाँ पे पहली बार दुनिया में ऐसा हुआ था कि नब्बे हज़ार सैनिकों को घुटने पर लाके इंडियन आर्मी ने सरेंडर करवाया था, ठीक है। तो ये बात कितनी बड़ी बात है, नब्बे हज़ार ने अपने ऐसे उतार उतार के दिए मेडल, लो लो जी लो, इंडियन आर्मी को ऐसे मेडल उतार उतार के दिए थे उन्होंने, ठीक है। तो जो इंडियन आर्मी है उसने उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में बहुत तगड़ी विजय हासिल की और ये हमने पिछले चैप्टर में ही पढ़ा था कि इंदिरा गांधी इस वजह से बहुत लोकप्रिय भी हुई थी। तो उन्नीस सौ इकहत्तर की लड़ाई में हमारी जीत हुई, ठीक है, और एक नया देश बनकर सामने आया। भारत ने कोई इंटरफेयर नहीं किया उसकी राजनीति में, ना ही उस पर अपना प्रभाव दिखाया, कुछ नहीं दिखाया, उसको स्वतंत्र रखा और उसको एक नया देश बनाया। वो देश आज बांग्लादेश कब बना है? उन्नीस सौ इकहत्तर में बना है। लीडर कौन है बांग्लादेश का? मुजीबुर रहमान, याद कर लो ये नाम। उन्नीस सौ इकहत्तर के चुनाव में भी कौन जीता फिर? मुजीबुर रहमान। पर वहां पे भी लोकतंत्र ढंग से स्थापित नहीं हो पाया। शेख मुजीबुर रहमान की सरकार वो कुछ ही सालों तक रही। कुछ समय बाद शेख मुजीबुर रहमान की हत्या कर दी गई। सेना ने शेख मुजीबुर रहमान को मार दिया, क्योंकि अभी भी पश्चिमी पाकिस्तान से पूरा इंटरफेयर, मतलब थोड़ी थोड़ी आतंकवादी घटनाएं या बांग्लादेश की राजनीति को ख़राब करना, ये चीज़ें चली रही थी और शायद उन्होंने भी मरवाया हो। तो वहाँ की आर्मी ने क्या किया, अपने प्रधानमंत्री शेख मुजीबुर रहमान की हत्या कर दी और अब जनरल का शासन आया, यानी कि वही पाकिस्तान की तरह यहाँ पे भी क्या आया, सैनिक शासन आया। और जनरल जिया उर रहमान, क्या नाम है, जिया उर रहमान ने अपना राज किया वहाँ पे। फिर वहीं वहाँ पे भी आंदोलन होंगे, सभी लोग लोकतंत्र चाहते हैं, कौन चाहता है ऐसे नेताओं के चक्कर में पड़ना, ठीक है। तो वहाँ पे आंदोलन हुए। उसके बाद जनरल इरशाद ने अपना राज किया। जियाउर रहमान के बाद कौन आया? जनरल इरशाद। और जनरल इरशाद के बाद जनता ने वहाँ पे बहुत बड़ा आंदोलन किया और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद वहाँ पे लोकतांत्रिक सरकारें हैं और बांग्लादेश में अब लोकतंत्र कायम है, ठीक है। तो वहाँ पे भी वही पाकिस्तान वाली दिक्कत हुई, पर एक छोटे लेवल पे हुई और अब उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद वहाँ पे जो सरकारें हैं वो कायम है और लोकतांत्रिक सरकारें वहाँ पे कायम हैं। तो पाकिस्तान हमने पढ़ लिया, बांग्लादेश हमने पढ़ लिया। अब हम पढ़ेंगे श्रीलंका के बारे में। तो जो अगली हमारी वीडियो आएगी वो आएगी श्रीलंका के ऊपर पूरी की पूरी वीडियो। तो देखते हैं अगली वीडियो में श्रीलंका में क्या-क्या प्रॉब्लम चली।